नमस्कार दोस्तों, मैं प्रमोद स्वागत करता हूं हमारे चैनल swastikagarbatti। दोस्तों, आजकल बिना बाम्बो के या फिर बाम्बो का यूज ना करके बहुत सारा agarbatti प्रोडक्ट बनाया जा रहा है। जैसे आपको पकड़ लीजिए, ड्राई स्टिक हो गया, सूखा agarbatti, गीला agarbatti, ये सब चीज मार्केट में अभी ज्यादा चल रहा है। तो दोस्तों, आज हम ड्राई स्टिक या फिर सूखा agarbatti कैसे बनाया जाता है, उसका premix क्या होता है, उसमें क्या क्या डलता है, उसके बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ड्राई स्टिक बनाने के लिए आपको चार पांच चीजों का जरूरत पड़ेगा। उसमें बेस पाउडर आपका टी वन पाउडर है। आपको टी वन पाउडर एक किलो लेना पड़ेगा। टी वन पाउडर के बाद आपको जॉस पाउडर एक सौ अस्सी ग्राम से दो सौ ग्राम तक लेना पड़ेगा। अगर आप ग्वारगम यूज करना चाहते हैं तो जॉस पाउडर की जगह आप ग्वारगम यूज कर सकते हैं। उसमें आपको ग्वारगम सौ ग्राम लेना पड़ेगा। ग्वारगम के बाद यारारा पाउडर आपको तीस से चालीस ग्राम देना पड़ेगा। दोस्तों, यारारा पाउडर ये एक ऑप्शनल प्रोडक्ट है जो आप यूज कर सकते हैं। मैं यूज करता हूं, अगर आप चाहते हैं तो इसको यूज कीजिए या फिर आप यूज ना कीजिए। यारारा पाउडर का काम यह होता है कि ये जो सुगंध आपका होता है इसको थोड़ा दूर फैलाता है, इसलिए हम इसको ये ड्राई स्टिक में देते हैं। अगर आप कॉस्टिंग आपका नहीं हो रहा है या फिर ज्यादा कॉस्टिंग हो रहा है तो यारारा पाउडर आप स्किप कर सकते हैं। अगर आप चंदन बेस में स्टिक को बनाना चाहते हैं तो आप सैंडलवुड पाउडर यूज कर सकते हैं। कोई कोई दूसरे सुगंधित पाउडर जो मार्केट में मिल रहे हैं उसे भी यूज कर रहे हैं, आप भी उसे यूज कर सकते हैं। इसमें आप एक किलो वुड पाउडर में आप दो सौ से तीन सौ ग्राम आपका सैंडलवुड पाउडर यूज कर सकते हैं।
उसके बाद बर्निंग पाउडर चालीस ग्राम से पचास ग्राम तक लेना पड़ेगा। आप इससे इससे भी ज़्यादा ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, पहले आप ये जो फॉर्मूला मैं दे रहा हूँ आप उसको छोटे छोटे बैच पे तैयार कीजिए। ये कितना क्या लग रहा है आपका बर्निंग पाउडर पचास ग्राम या चालीस ग्राम होने से ठीक से जल रहा है। आप पहले टेस्टिंग कीजिए, छोटा छोटा बैच लेके टेस्टिंग कीजिए। उसके बाद जो जो आपको प्रॉब्लम आ रहा है मुझे डायरेक्ट कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको उसका सोल्यूशन दे दूंगा, या फिर आप खुद से ही थोड़ा थोड़ा चेंज करके इसका सोल्यूशन आप पा सकते हैं। आपको पोटासियम नाइट्रेट या फिर बर्निंग पाउडर आपको चालीस से पचास ग्राम लेना पड़ेगा। उसके बाद आता है, अगर आप वो जो स्टिक को आप कलर देना चाह रहे हैं या फिर थोड़ा रेड कलर करना चाह रहे हैं, ग्रीन कलर करना चाह रहे हैं, तो आपको इसमें पिगमेंट कलर यूज करना पड़ेगा। अगर आप प्लेन छोड़ रहे हैं तो जैसे हमारा व्हाइट बाम्बो का व्हाइट काठी टी वन टी वन में जो तैयार होता है व्हाइट काठी जैसे कलर आता है उसी तरह का कलर आएगा। अगर आप उसमें कलर लाना चाह रहे हैं तो कलर देने से क्या आपका जो स्टिक है थोड़ा ज्यादा खूबसूरत दिखेगा। अगर आप ये चीज आप कलर देना चाह रहे हैं तो पिगमेंट कलर आपको इसमें तीस से चालीस ग्राम लेना पड़ेगा। दोस्तों, ये तो था ड्राई स्टिक बनाने का premix का फॉर्मूला। ड्राई स्टिक बनाने के लिए इसका स्पेशली एक मशीन आता है जो आप वीडियो मैं आपको स्क्रीन में दिखा दूंगा और इसका एक छोटा सा वीडियो मैं स्क्रीन में डाल दूंगा। तो देखिए कैसे ड्राई स्टिक बनता है। इसका सेपरेट एक अभी मशीन आ रहा है, ऑटोमेटिक मशीन आ रहा है और बहुत ही हाई स्पीड मशीन अब निकल गया है इसको बनाने के लिए। अगर आपके एरिया में ये ड्राई स्टिक चलता है तो आप इसका भी बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ये रेडी होने के बाद या फिर सूखने के बाद आपका रो ड्राई स्टिक तैयार हो गया। उसके बाद आप जो कोई भी perfume देना चाह रहे हैं, जैसे आप व्हाइट काठी या फिर ब्लैक agarbatti को परफ्यूमिंग करते हैं, सेम उसी तरह इसको भी आप डिपिंग कर सकते हैं। ये थोड़ा क्वालिटी प्रोडक्ट है तो इसको जब आप रेशियो आप जो भी परफ्यूमिंग डिपिंग करें तो थोड़ा अच्छे वाले सुगंध उसको चूज करके ये वाला चीज आप रेडी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो था बिना बाम्बू स्टिक के ड्राई स्टिक आप कैसे बनाएं, इसका पूरा प्रोसेस। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह और कोई भी टॉपिक के ऊपर अगर आपको डिटेल में फॉर्मूला चाहिए या फिर कोई सजेशन चाहिए तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो तैयार करूंगा और आपको जरूर भेजूंगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय जगन्नाथ।